हलो दोस्तों मेरा नाम है क्रियांका और मैं करती हूं आप सबका स्मॉल टाउन गर्ल में स्वागत तो अभी वशिंग गटन का वैदर बहुत ही अच्छा हो रहा है तो हर वीकेंड हम घूमने निकल जाते हैं आसपास में कहीं तो आज हम आये हैं इधर क्रिस्टल माउंटेन तो यह फिमस है कि यहां से सारी पीक्स दिखाई देंगे और हां अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ने किया है तो जड़ी से जाके पहले सब्सक्राइब कर दीजिए और फिर स्टार्ट करते हैं आज का व्लॉग सियाटल से क्रिस्टल माउंटेन है वो अराउंड 80-85 माइल्स है तो दो धाइगंटा लगेगा हमने बारा बचे स्टार्ट कर रहा था और हम दो बचे के लगबग पहुंच जाएंगे वहां पे और वहां से देखेंगे पूरा नजारा बहुत ही सुन्दर दिखने वाला है और जो ड्राइव हो भी बहुत खुबसूरत है हाथ अभी पहुंच गया है और बीच में थोड़ा सा इवा के लिए रुग गया दे और जो सामने आपको गेंडोला दिख रहा है वह हमें लेके जाएगा पूरा उपर माउंटेन पे और वहां से बहुत ही सुन्दर नजारा दिखने वाला है and this is going to be my first गेंडोला राइड तो I am really really excited और टिकेट का प्राइस यहां पे है अडल्स के लिए $44 है जिरो टु फोर के लिए फ्री है लेकिन अगर आप उनलाइन ले लोगे तो आपको 39 में मिल जाएगा $5 डिसकाउंट मिलेगा और यह गेंडोला रुक गया है चलते चलते बीच में रुक गया है पच्छिस तो फीट पे हम यहां पे लटके वह हैं और बुझे लगा था बहुत कि अधिए अधिए टोटल राइट थी गेंडोला की यह आइधिंक दस से बारा मिनट की थी इससे जएदा तो नहीं थी हां अभी गेंडोला से बाहर निकल गए हैं और यह सामने यह पीक संसारी यह दिखाई देंगे वहां से सामने यह फोटो लगा हुआ है गेंडोला से निकलते ही वहां से आप देख सकते हो कि आपको क्या क्या देखने को मिलेगा यह मांट रेनियर है यह सब से उच है वह 14,410 फीट उच है और यह सब संट्राइज विजिटर सेंटर यह दिखेगा You got me sing'in' I could be the best thing in your life You got me sing'in' You look like a guy, you could treat me right वे-oh, वे-oh, boy, take a chance, will you let me ride वे-oh, वे-oh, I could be the best thing in your life वे-oh, वे-oh, baby, let's take a drive, take a drive और यहाँ पे कुछ benches भी लगी वी है, तो एक दम relax कर सकते हो and you can enjoy the view, बहाँ अच्छा लग रहे हैं अगराने, और यह सामने है एक रेस्टोरेंट इसका नाम है समिट हाउस रेस्टोरेंट तो क्या खासियत है इसकी कि यह वाशिंगटन स्टेट का हाइस्ट एलिवेशन पर बना हुआ है तो इसन इट अमेजिंग कैसे उपर खाना लेकर आते हैं यह लोग और आइमीन खाने का सामान लेकर आते हैं फिर यहां पर पूरा खाना बनाते हैं बड़ा मुश्किल होता होगा और कुछ तेर वहां टाइम स्पेंट करने के बाद हम लोग वापस आ गए और अगर आप लोग सियेटल बैल्वी रेडमन के असपास रहते हैं तो यह मस्ट विजित है दो डाई गंटा लगता है वहां से और आप कोई भी साटरेड़े संडे आ सकते हो यहां पे रिलेक्स क मंदर है पहुत अच्छा लगेगा आपको यहांपे आपे और हम लोगों को बहुत ही यहां लगा आप मुझे कामीट में बताओ कि आप लोगो को कैसा लगा मैं अगर आज का व्लोग अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करना और लाइक करना और फ्रेंड के लिए आप अपना ध्यान रोकिए बाई बाई टेक केर